यूपी की राजनीती से बड़ी खबर आ रही है उससे आपको रुबरू हम करवा देए सीम योगी ने विधान सभा उपचुनाव के लिए तैयारी तेस कर दिये सभी सीट के प्रभारियों के साथ कल बैठक होगी और एक सीट के तीन प्रभारी बनाए गए है उपचुनाव को लेकर बैठक में चर्चा की जाएगी सूतरों के मताबिक जिन वजों से लोगसभा चुनाव में हार हुई उनसे बचने के उपायों पर चर्चा होगी बड़ी खबर इस वक्त उपचुनाव की रणनीती को लेकर कल चर्चा होगी और इसी पर संजे तिर्पाठी मेरे सयोगी जुट चुके हैं जानकारियों के साथ संजे कल की जो बैठक होने वाली है उपचुनाव की रणनीती को लेकर इस पर जो चर्चा होगी उस पर जो जानकारी आपके पास है विस्तार से दीजिए तरशको को कि अभी कुछ दिन पहले आपने देखा था दीपा किस तरह से जो पंदेश कार समयती की बैठक होई थी उसमें तमाम विश्यों को लेकर करके चर्चा होई कि किस तरह से जो लोगसभा चुनाओं में हार का सामना करना पड़ा है उसके कैसे उगरा जाए उसके बाद में कि अपने हर सीट पर तीन तीन मंत्रियों की समयती बनाई है जो जा करके वहाँ पर्चार करेगी वहाँ की कारकरताओं से संद्विटन से मिलेगी मढदाताओं से मिलेगी उनकी समस्चाई सुनेगी बात्चीत करें और ने रिया इसकी कल बैठक बुलाई गय गयर तो ऊब इसमें जो लोकसवाद चुनाओं में हार के कारण हैं वो दोरायन अजा सकें अच्छे तरीके से तारी चीजें मैनेज हों दस की दसों सीटों को भारती इंता पार्टी जीते इसकी कवायत की जाएगी इसी मकसद से कल जारा बजे के असपास ये बैठक बुलाई जाएगी जि जैसे ही घड़ी का काटा दोपेर ढ़ाई पे आए बबीदजी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी प आपके